नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. क्या कहता है आपकी हथेली का रंग? हथेली के रंग से व्यक्ति के स्वभाव का अंदाजा कैसे लगा सकते हैं? क्या हथेली का रंग भविष्य का संकेत देता है? आज इस विषय पर विशेष चर्चा करेंगे। साथ ही जानेंगे आज क्या है आपके तारे का संदेश आपके नाम, बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। और आज के उपाय में होगा आपके लिए बहुत ही खास उपाय। तो जल्दी से शुरू करते हैं कार्यक्रम। सबसे पहले बात पंचांग की। 28 जून 2023 दिन बुधवार, आषाढ़ मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, दसवीं तिथि है, चित्रा नक्षत्र रहेगा शाम को चार बजकर एक मिनट तक, फिर स्वाति नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा मिथुन राशि में गोचर कर रहे हैं, चंद्रमा तुला राशि में गोचर कर रहे हैं और भगवान सूर्य मिथुन राशि में गोचर कर रहे हैं। आज विजय मुहूर्त का समय होगा दोपहर दो बजकर चवालीस मिनट से दोपहर तीन बजकर चालीस मिनट तक। जो भी महत्वपूर्ण काम करना है आप विजय मुहूर्त में करिएगा तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा दोपहर बारह बजकर चौबीस मिनट से दोपहर दो बजकर नौ मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी महत्वपूर्ण काम ना करें। दिशा शूल है उत्तर दिशा, तो उत्तर दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि हथेली का रंग यदि लाल हो तो उससे क्या प्रभाव पड़ता है। देखिए, लाल रंग की हथेली वाले लोगों के जीवन में समस्त ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। इन्हें नाना प्रकार के सुख और आनंद प्राप्त होते हैं। ये लोग अच्छी मात्रा में धन कमाते हैं और धनी होते हैं। स्वभाव में थोड़ा सा भावुकता होती है और थोड़ा सा क्रोधी मिजाज होता है इनका। जिन लोगों की हथेली का रंग जो है गहरा गुलाबी होता है वो कैसे होते हैं? देखिए, इस तरह की हथेली वाले लोग धनी होते हैं, इनके पास पैसे की कोई कमी नहीं होती। ये लोग बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और जल्दी नाराज भी हो जाते हैं। इनके विचार, सोच, पसंद नापसंद सब कुछ परिवर्तनशील होती है, यानी बदलते रहते हैं। मन, विचार इनका बार बार बदलता है।
और भी हथेली के रंगों के बारे में चर्चा करेंगे, आपको बताएंगे। पहले जान लेते हैं मेष, वृष, मिथुन और कर्क राशि का राशिफल। मेष राशि, प्रॉपर्टी खरीदने के योग बन रहे हैं। आपका सम्मान और बढ़ेगा। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। सेहत आपकी ठीक रहेगी। शुभ रंग लाल। उपाय, दुर्गा चालीसा का पाठ करें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। वृष राशि, धन लाभ का योग बन रहा है। महत्वपूर्ण लोगों से मुलाकात होगी। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। रिश्तेदारों से संबंध सुधरेंगे। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, मां दुर्गा को लाल पुष्प अर्पित करें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। मिथुन राशि, अनजान लोगों से मुलाकात होगी। कहीं दूर से शुभ समाचार मिलेगा। व्यापार से जुड़े खर्चे बढ़ेंगे। सेहत को लेकर सावधान रहना होगा। शुभ रंग केसरिया। उपाय, मां दुर्गा को हरे फल अर्पित करें। कर्क राशि, धन लाभ के लिए आप जो कोशिश करेंगे उसमें सफलता प्राप्त करेंगे। करियर में उन्नति का योग बन रहा है। परिवार से मदद आपको प्राप्त होगी। आलस्य की वजह से किसी भी काम को ना छोड़ें, अपने काम समय पर अवश्य पूरे करें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, मां दुर्गा को पेठे का भोग लगाकर प्रसाद बांटें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। आइए अब जानते हैं जिन लोगों की हथेली का रंग गुलाबी होता है वो लोग कैसे होते हैं। ऐसे लोग उत्तम मानवीय गुणों से संपन्न होते हैं। धन और ऐश्वर्यशाली होते हैं। धन की इनके पास कमी नहीं होती है। धैर्य इनके अंदर भरा होता है। हर काम धैर्य से करते हैं। दया, क्षमा और प्रेम का भाव इनके अंदर होता है। ये लोग आशावादी होते हैं, खुश रहने वाले लोग होते हैं और ऐसे लोग कला और प्रकृति के प्रेमी होते हैं। तो इनका मिजाज बहुत बढ़िया होता है जिन लोगों की हथेली का रंग गुलाबी होता है। आइए आप जानते हैं जिन लोगों की हथेली का रंग पीला होता है, हल्का पीलापन लिया हुआ होता है, ऐसे लोग कैसे होते हैं। ये लोग मानसिक रूप से परेशान रहते हैं और निराशावादी होते हैं। बहुत जल्दी निराशा आ जाती है। स्वभाव में मधुरता की कमी होती है। आलस्य के कारण उन्नति नहीं कर पाते हैं। इनके जीवन में संघर्ष होता है।
और भी हथेली के रंगों के बारे में चर्चा करेंगे। पहले ले लेते हैं एक सवाल। यदि आपके मन में भी कोई सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है निसर्ग व्यास का सवाल ले रहे हैं। निसर्ग व्यास जी ध्यान से सुनिएगा, आपका सवाल ले रहे हैं। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 7 जनवरी सन 2005, छः बजकर सैंतीस मिनट, बड़ौदा, बड़ौदा, बड़ौदा का इनका जन्म है। निसर्ग व्यास जी का सवाल यह है कि विदेश जाने का योग कब है इनकी कुंडली में, कब ये विदेश जा पाएंगे। निसर्ग व्यास जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आपकी कुंडली आपके सामने है। आपकी धनु लग्न की कुंडली है और वृश्चिक राशि है। आपका जन्म अनुराधा नक्षत्र के प्रथम चरण में हुआ है। इस समय आपकी बुध की महादशा चल रही है जो मई 2022 से शुरू हुई है और ये मई 2039 तक चलेगी। और बुध की महादशा में बुध की ही अंतर्दशा चल रही है जो कि मई 2022 से शुरू होकर के अक्टूबर 2024 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली आपको समझाते हैं। देखिए, जहां ये 9 नंबर लिखा हुआ है ये है धनु लग्न और धनु लग्न का स्वामी बृहस्पति 23 डिग्री का बैठा हुआ है 10वें घर में। अष्टम स्थान में शनिदेव विराजमान है और अष्टम स्थान का स्वामी चंद्रमा जाकर के बैठ गया है 12वें घर में 4 डिग्री का, साथ ही मंगल बैठा हुआ है 14 डिग्री का और चंद्रमा कमजोर स्थिति में है। चंद्रमा वृष में उच्च के होते हैं और वृश्चिक में कमजोर स्थिति में होते हैं। आपकी कुंडली के हिसाब से विदेश यात्रा का योग बनेगा अक्टूबर 2025 से। अक्टूबर 2025 से लेकर के और अगस्त 2027 के बीच में आप विदेश जाने में कामयाब होंगे। अभी उसके लिए जो जरूरी तैयारी है वो करने की आवश्यकता है। उपाय क्या करें? पहला उपाय, सोमवार का व्रत रखें। प्रतिदिन भगवान शिव को जल अर्पित करें। सोमवार के दिन किसी गरीब को 1 किलो आटे का दान करें। ये नियमित रूप से उपाय करिए। दूसरा, प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर अवश्य जाइए। हनुमान जी से प्रार्थना करिए कि जो भी बाधाएं आ रही हैं विदेश यात्रा में उनको दूर करें और आपकी इच्छा को पूर्ण करें। तो इस तरीके से ये दो उपाय करना शुरू करिए। और एक माणिक्य रत्न सवा ग्यारह रत्ती का रविवार के दिन रिंग फिंगर में सोने की अंगूठी में धारण कर लीजिए, तो भाग्य का भी अच्छा सपोर्ट आपको मिलने लगेगा, क्योंकि भाग्य का स्वामी सूर्य है और सूर्य का रत्न धारण कर लेंगे तो भाग्य का सपोर्ट मिलेगा, तो आपकी इच्छा जल्दी पूरी होगी। तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो जैसे निसर्ग व्यास जी ने सवाल पूछा, आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात सिंह राशि की। सिंह राशि वालों की नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी, रुके हुए काम पूरे होंगे, मेहनत का अच्छा फल मिलेगा, अपने खर्चों को कंट्रोल में रखना होगा। शुभ रंग मरून। उपाय, मां दुर्गा की आरती करें। कन्या राशि, व्यापार में तरक्की होगी, धन लाभ का योग बना हुआ है। जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है, ऐसे बेरोजगार लोगों को जॉब प्राप्त होगी। सेहत आपकी ठीक रहेगी। शुभ रंग हरा। उपाय, मां दुर्गा को श्रृंगार की सामग्री अर्पित करें। तुला राशि, अचानक यात्रा का योग बन रहा है। वाणी का प्रयोग सोच समझकर करना होगा। लोगों के कहने पर विचार ना बदलें। सेहत को लेकर सावधान रहना होगा। शुभ रंग गेरुआ। उपाय, मां दुर्गा को खीर का भोग लगाएं। वृश्चिक राशि, नौकरी में प्रमोशन का योग है। आपके काम की तारीफ होगी। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। धन की प्राप्ति का योग बन रहा है। शुभ रंग मरून। उपाय, मां दुर्गा को लाल फल अर्पित करें। आइए अब जानते हैं जिन लोगों की हथेली का रंग हल्का बैगनी या हल्का नीला हो, हल्का नीलापन लिए हुए हो, तो वो लोग कैसे होते हैं। देखिए, जिन लोगों की हथेली का रंग ऐसा हो, हल्का बैगनी या नीलापन लिए हो, ऐसे लोगों के जीवन में संघर्ष बहुत होता है। ये लोग एकांत पसंद करते हैं, एकांत में रहना चाहते हैं। ऐसे लोगों का स्वभाव थोड़ा रूखा होता है, ये चिड़चिड़ेपन वाले लोग होते हैं।
आइए अब जानते हैं जिनका हथेली का रंग मटमैला हो, मटमैला, हल्का काला, भूरे रंग का मटमैले रंग की हथेली वाले जो लोग होते हैं, ये बेहद रहस्यवादी होते हैं, इनको समझना आसान नहीं होता। बातचीत में असत्य तथ्यों का सहारा लेते हैं, झूठ का सहारा लेते हैं। इनके अंदर पुरुषार्थ की कमी होती है, स्वास्थ्य की समस्या से घिरे रहते हैं, धन की कमी बनी रहती है, खून की कमी और कफ संबंधी परेशानी इनको हो सकती है। आइए अब जानते हैं ऐसे लोग जिनकी हथेली चमकदार सफेद हो। चमकदार सफेद हथेली वाले लोग अलौकिक शक्तियों के स्वामी होते हैं। इनमें पराशक्ति का ज्ञान होता है। विचारों से ये बेहद संतुलित होते हैं। इनकी विचारधारा आध्यात्मिक होती है। अब वक्त हो गया है एक और सवाल लेने का। उसके बाद धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि का राशिफल और आज का उपाय आपको बताएंगे। सवाल जिनका ले रहे हैं उनका नाम आपको बताते हैं। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में बर्थ डिटेल लिखिए और अपना सवाल लिखिए, वहां से आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। चलिए अब बात धनु राशि की। धनु राशि, लक्ष्य प्राप्त करने के लिए प्रयास तेज करना होगा। मन की चिंता दूर होगी, रोगों से छुटकारा मिलेगा। पैसा किसी को उधार ना दे। शुभ रंग हल्का पीला। उपाय, मां दुर्गा की को पीले फल अर्पित करें। आइए अब सवाल ले लेते हैं। सवाल जिनका ले रहे हैं इनका नाम है नीलम गुप्ता। नीलम गुप्ता जी ध्यान से सुनिएगा, आपका सवाल ले रहे हैं। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 12 जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे, ग्यारह बजकर पचास मिनट, दिल्ली का जन्म है। नीलम जी का सवाल है कि इनकी मैरिज कब होगी। नीलम गुप्ता जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। अभी आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। आपकी कन्या लग्न की कुंडली है और मकर राशि है। आपका जन्म धनिष्ठा नक्षत्र के द्वितीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी बृहस्पति की महादशा चल रही है जो सितंबर 2020 से शुरू हुई है और ये सितंबर 2036 तक चलेगी। और बृहस्पति की महादशा में शनि की अंतर्दशा चल रही है जो नवंबर 2022 से शुरू हुई है और मई 2025 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं।
देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये छह नंबर लिखा हुआ है, ये है कन्या लग्न, और कन्या लग्न का स्वामी बुध ग्यारहवें घर में बैठा है बाईस डिग्री का। शादी के लिए देखते हैं सातवां घर, और सातवें घर का स्वामी है बृहस्पति, और बृहस्पति स्वयं सातवें घर में बैठा हुआ है। आपकी कुंडली के हिसाब से शादी का समय चल रहा है और आगे आने वाले दो साल के अंदर आपकी मैरिज हो जाएगी। उपाय क्या करना है, उपाय नोट करिए। बृहस्पतिवार का व्रत रखिए। बृहस्पतिवार के दिन चने की दाल, भीगी हुई चने की दाल गौ माता को खिलाएं, और जब आप व्रत रखेंगे तो उस दिन कोशिश करें कि पीला भोजन करें। अपना जो भी शाम को प्रसाद पाएं उसमें थोड़ा सा हल्दी डाल लें तो उसका कलर पीला हो जाएगा, तो वो आप ग्रहण कर सकते हैं। इस तरीके से बृहस्पतिवार के दिन भगवान विष्णु का पूजन करें, प्रणाम करें, आरती करें और अपनी इच्छा का निवेदन करें कि विवाह में जो बाधाएं आ रही हैं उनको दूर करें। और गौ माता को जब आप भीगी चने की दाल खिलाएंगे तब भी गौ माता से प्रार्थना करें कि आपकी इच्छा पूरी करें। ये उपाय करिए, बहुत जल्दी शादी आपकी हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात मकर राशि की। मकर राशि वालों को शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, संतान से सुख प्राप्त होगा, आपकी योजनाएं सफल होंगी, रुका हुआ पैसा मिलेगा। शुभ रंग हल्का नीला। उपाय, मां दुर्गा को इत्र अर्पित करें। कुंभ राशि, परिवार में सुख बढ़ेगा, प्रॉपर्टी खरीदने में जल्दबाजी ना करें, यात्रा से लाभ का योग बन रहा है, अपने करियर को आगे बढ़ाने का समय है। शुभ रंग आसमानी। उपाय, मां दुर्गा की आरती करें। मीन राशि, अचानक धन लाभ होगा, मित्रों के सहयोग से काम बनेंगे, अपनी मेहनत को और बढ़ाना होगा, वाणी का प्रयोग सोच समझकर करना होगा। शुभ रंग पीला। उपाय, दुर्गा जी को पीले फल अर्पित करें। अब वक्त है आज के उपाय का। व्यापार में लाभ प्राप्ति के लिए ये उपाय करिए। क्या करना है? सत्ताईस मंगलवार तक लगातार हनुमान मंदिर जाएं हर मंगलवार को, और हनुमान जी को सिंदूर अर्पित करें और वही सिंदूर प्रसाद के रूप में पंडित जी से थोड़ा सा मांग लीजिए और प्रतिदिन उस सिंदूर का तिलक करें अपने माथे पर।
और प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान जी की आरती करें और हनुमान जी से प्रार्थना करिए कि आपका बिजनेस अच्छा चलने लगे। ये उपाय करके देखिए, व्यापार में अच्छा लाभ होने लगेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार।